आप सभी का हमारे YouTube channel Samrat IAS by Saket Rajvansh में एक बार फिर स्वागत है। आज अपने हम वीडियो में एक नया टॉपिक लेकर के आए हैं जिसका नाम है भौगोलिक चिंतन। इस टॉपिक के अंतर्गत हम ये देखेंगे कि भिन्न भिन्न विद्वानों ने भूगोल के विकास में किस प्रकार अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। इस भौगोलिक चिंतन के टॉपिक को समझने के लिए हमने कुछ कंटेंट्स आपके लिए तैयार किए हैं। उनमें सबसे पहले हम ये देखेंगे कि प्राचीन काल में भूगोल का विकास किस प्रकार हुआ है। इसके बाद शास्त्रीय काल में भूगोल के विकास की चर्चा करेंगे। शास्त्रीय काल में भूगोल के विकास की जो समय अवधि मानी गई है वो कितनी है? 600 बीसी से लेकर के 300 एडी के मध्य भूगोल के के विकास की आधारशिला रखी जाती है और वैज्ञानिक ढंग से इस विषय को समझने के लिए भिन्न भिन्न विद्वानों ने अपनी अपनी विचारधाराएं प्रस्तुत की हैं। शास्त्रीय काल में भूगोल के विकास को समयावधि के आधार पर दो मुख्य भागों में डिवाइड किया गया है। पहला पहला समय काल था जो हमने बताया कि 600 बीसी से लेकर के 300 एडी के मध्य भूगोल में एक शास्त्रीय काल और आता है। वह समय काल भी भूगोल के विकास में अत्यधिक, उस समय काल में भी भूगोल के ज्ञान और विकास में अत्यधिक प्रगति हुई है। वो शास्त्रीय काल कब आता है? 18वीं शताब्दी में भूगोल का विकास। तो शास्त्रीय काल में हम दो महत्वपूर्ण समय अवधि है। पहली समय अवधि यूनानी भूगोलवेत्ताओं की है और यूनानी भूगोलवेत्ताओं के साम्राज्य पतन के बाद भूगोल के विज्ञा भूगोल के विकास में रोमन भूगोलवेत्ताओं का भी महत्वपूर्ण योगदान रहा है। इसलिए प्राचीन शास्त्रीय काल में दो यानी यूनानी भूगोलवेत्ता और रोमन भूगोलवेत्ताओं की हम लोग चर्चा करेंगे। यूनानी भूगोलवेत्ताओं में महत्वपूर्ण जो भूगोलवेत्ता हुए हैं उनमें होमर, थेल्स, इसके बाद एनेक्सिमेंडर और एनेक्सिमेंडर के बाद हिकैटियस और हिकैटियस के बाद हेरोडोटस और हेरोडोटस के बाद प्लेटो, प्लेटो के बाद अरस्तु और इरेटोस्थनीज, इसके बाद हम हिपार्कस और पोसिडोनियस के योगदान की बात करेंगे। जब यूनानी साम्राज्य समाप्त हो गया उसके बाद रोमन भूगोलवेत्ताओं ने भूगोल के ज्ञान को आगे बढ़ाया है और रोमन भूगोलवेत्ताओं में हम किसकी बात करेंगे? स्ट्रेबो की बात करेंगे, प्लिनी के साथ साथ टालमी और पंपेनियस मेला महोदय के योगदान को देखेंगे कि इन्होंने किस प्रकार भूगोल के भूगोल के ज्ञान को आगे बढ़ाया है या भूगोल के विकास में अपनी भूमिका निभाई है।
रोमन भूगोलवेत्ताओं के बाद एक भूगोल के भूगोल के विकास में एक अंधकाल का समय आता है, जहाँ पर ईसाई धर्म अत्यधिक प्रबल हो गया था और उसने सारी वैज्ञानिक मान्यताओं को खारिज कर दिया और इस ईसाई धर्म के प्रभाव के कारण अंध युग आता है। और ये जो समय काल माना गया है भूगोल के विकास में ईसा की तीसरी शताब्दी से लेकर के बारहवीं शताब्दी के मध्य। यहाँ पर जो धार्मिक बाइबल थी, बाइबल बाइबल के अनुसार ही सारी चीज़ों को मान्यता दी गई थी। हालांकि इसी ठीक समय के बाद में अरब भूगोलवेत्ता आते हैं, जिन्होंने कहीं न कहीं भूगोल के भूगोल के विकास में अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। और अरब भूगोलवेत्ताओं में हम किसकी बात करेंगे? अल मसूदी। अल मसूदी के बाद अल बरूनी, अल बरूनी के बाद अल इदरीसी और अल इदरीसी के बाद उसका नाम है इब्न बतूता और इब्न बतूता के बाद हम किसकी चर्चा करेंगे? इब्न खालदून की। इब्न खालदून के साथ ही इब्न खालदून के साथ ही अरबी भूगोलवेत्ताओं का योगदान समाप्त हो जाता है और भूगोल में एक नया समय काल आता है, जिसे हम लोग कह देते हैं भूगोल का पुनर्जागरण काल। ये 1250 ईस्वी से 1700 ईस्वी के मध्य का समय काल था और इस समय यूरोप के भूगोल सॉरी इस समय भूगोल के पुनर्जागरण काल में क्लूवेरियस, वेरेनियस और इमैनुअल कांट जैसे विद्वान आते हैं, जिन्होंने भूगोल को भूगोल के ज्ञान को अत्यधिक ऊंचाइयों तक पहुंचा दिया था। भू इस पुनर्जागरण काल में इंडस्ट्रियलाइजेशन होता है, छापे खाने का विकास होता है, किताबें छपने लगती हैं बड़े पैमाने पर और इन्हीं सब के कारणों इन्हीं सब के इन्हीं सब कारणों के आधार पर भूगोल पुनर्जीवित होता है और इसे क्या कहा गया? भूगोल का पुनर्जागरण काल। और मैंने बताया ये समय अवधि 1250 ईस्वी से लेकर के 1700 ईस्वी तक की है और हमने बताया है कि इसमें किसका महत्वपूर्ण योगदान है, क्लोवेरियस महोदय का, वेरेनियस महोदय का और हम अपने वीडियो में देखेंगे इमैनुअल कांट का। इमैनुअल कांट ने जो है भूगोल के ज्ञान को और अत्यधिक ऊंचाइयों तक पहुंचा दिया था। पुनर्जागरण भूगोल में पुनर्जागरण काल के बाद हम आते हैं एक नए सेगमेंट में, जिसे हमने क्या नाम दिया है, 18वीं शताब्दी में भूगोल का विकास। 18वीं शताब्दी धीरे धीरे भूगोल लगातार अपने विकास की ऊंचाइयों पर पहुंच गया।